हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, एक नए सेट में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज का जो क्लास होगा कंप्यूटर का, और कंप्यूटर में दोस्तों क्लास नंबर आज ग्यारह होगा, ठीक है। कंप्यूटर में आज क्लास नंबर यानी कि ग्यारह होगा। इससे पिछला वाला वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लीजिए, वहाँ से आप लोगों को सभी वीडियो नंबर बाय मिल जाएगा। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग इस प्रकार का क्लास का जो है पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो है whatshop group का लिंक है, टेलीग्राम का लिंक है, इंस्टाग्राम का लिंक है, आप लोग सभी पे जो है ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोगों को कंटेंट पे कंटेंट जो है प्रोवाइड कराया जाएगा प्रत्येक दिन। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, और ये प्रश्न दोस्तों BSPHCL यानी कि 2018 शिफ्ट सेकेंड में यानी कि क्वेश्चंस आया हुआ है, तीन नंबर में पूछा हुआ है। अब रही बात की क्वेश्चंस कह रहा है कि कंप्यूटर के सभी इनपुट, सभी इनपुट की बात यहाँ पे कर दिया है, तो सभी इनपुट पहले पहले चलते हैं। तो इनपुट की अगर बात किया जाए तो कीबोर्ड हो गया, है ना, क्या हो गया तो कीबोर्ड हो गया, ठीक है। उसके बाद यानी कि माउस हो गया, उसके बाद यानी कि जॉयस्टिक हो गया, बॉल पेन हो गया, ठीक है, डिजिटल कैमरा हो गया, और ओसीआर हो गया, ठीक है, ओएमआर हो गया। ये सब क्या है तो यानी कि एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। आउटपुट की बात, बात किया जाए तो प्लॉटर हो गया, प्रिंटर हो गया, ये सब आउटपुट डिवाइस है। अब रही बात की प्रश्न जो पूछ रहा है कि फिजिकल पार्ट्स को यह कहा जा सकता है, तो फिजिकल पार्ट्स को हम क्या कहेंगे? ऑप्शन ए में कह रहा है सॉफ्टवेयर, बी में कह रहा है कि हार्डवेयर, और डी में सी में कह रहा है कि फर्मवेयर, और डी में कह रहा है कि ह्यूमवेयर। तो दोस्तों इनपुट और आउटपुट डिवाइस को और जो कहा जाता है वो हार्डवेयर कहा जाता है, ठीक है, जो कि ऑप्शन बी में दिया है हार्डवेयर। राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न क्या दिया है उस पर भी बात करते हैं। ये भी प्रश्न जो है BSPHCL में पूछा हुआ है। डेटा की एक पंक्ति, डेटा की एक प्रति जिसे डेटा को पुनर्स्थापित और पुनर्प्राप्त करने, पुनः प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। पुनर्स्थापित और पुनर्प्राप्त करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे जिससे, जिससे कि क्या होगा भाई, पुनर्प्राप्त करने के लिए हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? ए में कह रहा है कि कॉपी किया हुआ डेटा का, बी में कह रहा है कि रिस्टोरेशन डेटा का, सी में कह रहा है स्टोरेज डेटा का, और चौथा में कह रहा है यानी कि बैकअप डेटा का। तो मेनली रूप से हम बैकअप का ही प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? तो बैकअप का ही प्रयोग किया जाएगा। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है बैकअप? तो बैकअप जो दिया हुआ है दोस्तों वो ऑप्शन चार में दिया है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका यानी कि चार सही हो जाएगा, यानी कि डी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन ओपन दस्तावेज को सहेजता है। सहेजता का मतलब क्या हुआ, यानी कि सेव करना। इसका मतलब यानी कि सेव करना हुआ। अब रही बात यानी कि सहेजने के लिए मेनली रूप से हम दोस्तों किसका प्रयोग करते हैं, यानी कि सहेजता जो है दोस्तों, ठीक है, अगर बात किया जाए तो कंट्रोल प्लस एस है ना, तो कंट्रोल और प्लस में एस से क्या होता है, तो सेव होता है, ठीक है ना। तो ये सब यानी कि ध्यान में रखना है। अब रही बात कि प्रश्न में अगर पूछ देता है कि सेव एज किस विकल्प का हम प्रयोग करके सेव एज कर सकते हैं, किसका, यानी कि सेव एज का, तो सेव एज का अगर शॉर्टकट की अगर बात किया जाए तो सबसे पहले क्या प्रेस करना पड़ेगा, तो सेव एज के लिए यानी कि एफ ट्वेल्व को अगर प्रेस करते हैं तो इससे क्या हो जाएगा दोस्तों, दस्तावेज जो है यानी कि सेव एज हो जाएगा या कोई भी डॉक्यूमेंट सेव एज हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन बी सही हो जाए, क्योंकि बी में जो दिया हुआ है कंट्रोल प्लस एस दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि सी ए डी, सबसे पहले इसका पूर्ण रूप पूछ रहा है, किसका, सी ए डी का। तो सबसे पहले सी का मतलब होता है कंप्यूटर, क्या होता है, कंप्यूटर होता है, और ए का मतलब होता है एडेड, क्या होता है, एडेड होता है, और डी का मतलब होता है यानी कि डिजाइन, क्या होता है, डिजाइन होता है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन होता है। ऑप्शन ए में कह रहा है कंप्यूटर, बी में लेकिन जो दिया हुआ है क्या दिया है, एकेडमी दिया हुआ है, यानी कि कंप्यूटर के बाद, तो एकेडमी तो नहीं होता है, तो पहला ऑप्शन यानी कि नहीं होने वाला है। बी में दिया हुआ है कंप्यूटर एडेड डेवलपर, तो डेवलपर भी नहीं होगा। सी में कह रहा है कि कंप्यूटर एडेड डिजाइन, तो राइट आंसर जो होने वाला है दोस्तों ऑप्शन इसका जो सही होगा विकल्प वो सी सही हो जाएगा, क्योंकि सी में जो दिया हुआ है कंप्यूटर एडेड डिजाइन दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है डैश एक माध्यमिक विंडो है जो उपयोगकर्ताओं को एक कमांड करने की अनुमति देती है, उपयोगकर्ताओं से एक प्रश्न पूछती है या उपयोगकर्ताओं को जानकारी प्रदान करता है। यानी कि जो उपयोगकर्ता है उसे जो जानकारी प्रदान करता है, मेनली रूप से हम किस विकल्प का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो मेनली रूप से दोस्तों जो विकल्प का प्रयोग किया जाता है वो डायलॉग बॉक्स का प्रयोग किया जाता है। किसका, डायलॉग यानी कि बॉक्स जो होता है उसका यानी कि प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन पढ़ेंगे, ऑप्शन बॉक्स की बात किया जाए तो ऑप्शन बॉक्स का प्रयोग नहीं किया जाता है, डायलॉग बॉक्स का प्रयोग किया जाता है जो कि ऑप्शन बी में दिया है। राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि सत्य अथवा असत्य कथन की पहचान करें, यानी कि सही या गलत जो प्रश्न दी, ऑप्शन दिया हुआ है उसको हमें टिक करना है। ए में कह रहा है कि विनजिप कोई संपीड़न कंप्रेशन नहीं करता है। अरे भाई विनजिप तो एक प्रकार का कंप्रेशन संपीड़न फाइल है, तो ये तो पहला ही ऑप्शन गलत हो गया। बी में कह रहा है लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो लाइनक्स की अगर बात किया जाए तो एक प्रकार का क्या है, तो ये सिस्टम क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। जबकि ऑप्शन ए में जो कह रहा है कि विनजिप कोई संपीड़न कंप्रेस फाइल नहीं करती है, ये गलत ऑप्शन दिया हुआ है। तो पहला असत्य और दूसरा सत्य किसमें दिया हुआ है, तो पहला असत्य और दूसरा जो सत्य दिया हुआ है वो ऑप्शन ए ही में दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है दोस्तों ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न दिया हुआ है, यदि आप एक विंडो को बंद किए बिना और अस्थायी रूप से स्क्रीन से बाहर निकलना चाहते हैं तो डैश पर क्लिक करेंगे। जैसे आ, कोई भी विंडो में हम वर्क कर रहे हैं और हम कुछ उसे क्या आ, फिर जो है कुछ समय के बाद उस विंडो को अस्थायी रूप से स्क्रीन से बाहर निकालना चाहते हैं, उस विंडो से हम किस विकल्प का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले अगर दोस्तों उस विंडो से अगर बाहर निकलना है, ठीक है, उस विंडो से अगर बाहर निकलना है तो मिनिमाइज बटन का प्रयोग करेंगे। ठीक है, मिनिमाइज यानी कि जो बटन होता है उसे हम, उसको हम प्रयोग करने से क्या होगा कि वो विंडोज जो है बिना बंद हुए ही उससे बाहर हम निकल सकते हैं। और ऑप्शन किसमें दिया है, मिनिमाइज बटन, ऑप्शन बी में दिया है। राइट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। स्क्रॉल बार से क्या होगा, तो स्क्रॉल बार से क्या होगा दोस्तों, जैसे यानी कि विंडो के ऊपर कोई भी यानी कि कुछ नहीं दिखाई दे रहा है तो स्क्रॉल करके क्या करेंगे हम उसको देख सकते हैं। ठीक है ना, चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है, वर्तमान में न दिख रही जानकारी देखने के लिए विंडो की सामग्री को स्थानांतरित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है। यानी कि स्थानांतरित करने के लिए कह रहा है, और जो नहीं दिख रहा है और जो नहीं दिख रहा है उसे हमें दिखना है तो मैनली रूप से स्क्रॉल यानी कि जो बार होता है उसे हम प्रयोग करेंगे, जिससे क्या होगा कि जो चीज़ नहीं दिख रहा है मुझे वो दिखाई देगा अगर स्क्रॉल करेंगे तो। और स्क्रॉल बार जो दिया हुआ है दोस्तों ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि जब किसी विंडो के मिनिमाइज बटन पर क्लिक किया जाता है तो क्या होता है। ऑप्शन ए में कह रहा है विंडो बंद हो जाती है, बी में कह रहा है कि विंडो क्षैतिज रूप से उल्टी हो जाती है, सी में कह रहा है विंडो डेस्कटॉप से गायब हो जाती है और टास्क बार पर एक बटन के रूप में दिखाई देता है। तो राइट बात तो यही है भाई कि जब मिनिमाइज बटन पर हम क्लिक करते हैं तो विंडो जो है डेस्कटॉप से गायब हो जाता है, लेकिन टास्क बार पर एक बटन के रूप में जो दिखाई देता है, ये बात तो सही है। तो करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए दोस्तों तो ऑप्शन जो होगा इसका राइट सी सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, किसी एप्लीकेशन विंडो में डैश एक बटन होता है जिसे आप बाईं या दाईं ओर खींचकर क्रमशः घटा या बढ़ा सकते हैं। दाईं या बाईं की बात कर रहा है, या तो लेफ्ट की बात कर रहा है या राइट की बात कर रहा है। और ऐसे दोस्तों इस प्रकार का फंक्शन यूज जो करते हैं मेनली रूप से हम किसका प्रयोग करके करते हैं, तो देखिए दोस्तों इसका जो प्रयोग किया जाता है ठीक है ना, वो स्लाइडर का प्रयोग करके, किसका, स्लाइडर से क्या करते हैं, या तो राइट करते हैं या लेफ्ट करते हैं, उससे क्या होता है, तो विंडो जो होता है एप्लीकेशन विंडो राइट या लेफ्ट से, ठीक है ना, खींचकर या ड्रैग कर सेटिंग को क्रमशः घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, क्योंकि बी में जो दिया हुआ है वो स्लाइडर दिया हुआ है। अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि एक डैश सॉफ्टवेयर का एक भाग है जो वेब ब्राउजर के एंड एड ऑन के रूप में कार्य करता है और ब्राउजर को अतिरिक्त कार्य क्षमता प्रदान करता है। ठीक है, ब्राउजर की प्रश्न, ब्राउजर का प्रश्न है और ब्राउजर में यानी कि एक्स्ट्रा, ठीक है, यानी कि ब्राउजर में एक्स्ट्रा जो कार्य क्षमता जो प्रदान करता है वो प्लगइन के द्वारा, किसके द्वारा, प्लगइन के द्वारा प्रदान किया जाता है। और प्लगइन जो दिया हुआ है ऑप्शन चार में दिया है, यानी कि डी में दिया है। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, विंडोज में यदि किसी चिन्ह पर थोड़ा घुमावदार तीर है, यानी कि थोड़ा घुमावदार तीर है कुछ इस प्रकार से, ठीक है, तो यह डैश को दर्शाता है। तो देखिए दोस्तों, अगर घुमावदार चिन्ह है तो ये जो दर्शाएगा शॉर्टकट आइकन को दर्शाएगा, ठीक है, शॉर्टकट यानी कि आइकन जो होता है उसे यानी कि दर्शाता है। और शॉर्टकट आइकन की बात किया जाए तो ऑप्शन डी में दिया है, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। मैं आशा करता हूं आप लोग सारा प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। अगर कोई भी प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।